स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल our study ADDA पे, और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो कर दें ताकि हमारी न्यू वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच सकें।
कर दिया, चल बता अब।
So friends, are you ready to move? Let's go. इसी के साथ आज का वीडियो हम अपना स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज के हमारे इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे कि येलो फंगस होता क्या है। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों, कोविड रिकवरी के बाद ब्लैक फंगस और वाइट फंगस के बाद अब आ गया है येलो फंगस, जिसने डॉक्टरों और सरकार की चिंता बढ़ा दी है। अस्पतालों में पहले से तमाम मरीज ब्लैक फंगस के दवाइयों की किल्लत से जूझ रहे थे, अब येलो फंगस आ गया है। एक्सपर्ट के अनुसार येलो फंगस ब्लैक फंगस से कहीं ज़्यादा खतरनाक है। कोरोना वायरस की दूसरी लहर के चपेट में आने वाले मरीजों में लगातार एक के बाद एक नई बीमारियां पाई जा रही हैं। शुरुआत में कुछ लोग इससे संक्रमित होने के बाद डायबिटीज़ के मरीज बन गए और कुछ लोग निमोनिया के। पिछले दिनों कई कोरोना संक्रमितों की मौत दिल के दौरे से हुई है। हाल ही के दिनों में दोस्तों ब्लैक फंगस ने बहुत ज़्यादा कहर बरपाया है और अब ब्लैक फंगस और वाइट फंगस के बाद आ चुका है येलो फंगस। तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि ब्लैक फंगस और वाइट फंगस से कैसे अलग है ये येलो फंगस और कितना खतरनाक है। विशेषज्ञों की माने तो येलो फंगस के सिम्टम ब्लैक और वाइट फंगस से अलग हैं, जो कि शरीर के आंतरिक भागों में शुरू होते हैं। शरीर में मवाद के रिसाव के कारण यह संक्रमण बनता है। इसके लक्षण बाकी दो फंगस से अलग हैं, लेकिन जैसे ये शरीर में अंदर बढ़ता है वैसे घातक रूप ले लेता है। तो दोस्तों अब हम देखेंगे इस इन्फेक्शन की चपेट में आने के बाद अक्सर किसी को कोई घाव है तो उसे इससे मवाद का सिकराव होने लगता है और घाव बहुत धीमी गति से ठीक होता है। इसके दौरान मरीज की आंखें धंस जाती हैं और कई अंग का काम करना बंद कर देती हैं। उसका मेटाबॉलिज्म सिम्टम भी ख़राब हो जाता है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाएं जल्द से जल्द।